हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? और स्वागत है आपका Aachhe Vlogs में। और अभी हो रहा है शाम का वक्त और आज का ये ब्लॉग मैं शाम से स्टार्ट कर रही हूँ। और अभी यहाँ देखिए मैं बलून्स लगा रही हूँ और डेकोरेशन कर रही हूँ क्योंकि आज है स्पेशल डे। जी हाँ, आज है हर्षित यानी मेरे बड़े बेटे हर्षित का बर्थडे। तो बस उसी के बर्थडे के लिए हम लोग ये डेकोरेशन कर रहे हैं। और हर्षित और उसके पापा ये दोनों भी मेरा हेल्प कर रहे हैं उस Birthday decoration में। बलून्स फुला के दे रहे हैं और बाकी जो भी मुझे हेल्प चाहिए सब दे रहे हैं और हम सब मिलके ही डेकोरेशन कर रहे हैं। तो आज हर्षित का बर्थडे का ये ब्लॉग है, तो बने रहिएगा इस ब्लॉग में और देखते रहिए जो आगे हमने किस तरह से हर्षित का बर्थडे सेलिब्रेट किया और कौन-कौन से गेस्ट आए हैं बर्थडे में, कौन से स्पेशल गेस्ट आए हैं और हर्षित को क्या-क्या गिफ्ट मिला है। तो ये सब देखने के लिए आगे देखते रहिए blog.
Happy
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Harshu, happy birthday to you. और यहाँ हर्षित का बर्थडे का केक कट चुका है और यहाँ देखिए सब लोग हर्षित को केक खिला रहे हैं, यानी कि उसके पापा, चाचू, छोटू माँ और यहाँ मैं भी आ गई हूँ हर्षित को केक खिलाने और हर्षित भी मुझे केक खिला रहा है। और साथ में मैंने थोड़ा सा केक लक्षित को भी खिला दिया क्योंकि वो भी केक मांग रहा था, तो फिर मैंने उसे भी थोड़ा दे दिया। और अब यहाँ मिल रहे हैं हर्षित को गिफ्ट्स। तो ये देखिए हर्षित को मिले हैं यहाँ पे ये दो दो क्रिकेट के बॉल, क्योंकि उसका यही डिमांड था। हर साल हम उससे पूछते ही हैं जो मतलब तुम्हें क्या गिफ्ट चाहिए, वो जो डिमांड करता है वही उसे गिफ्ट ला के दिया जाता है। तो इस बार उसका यही डिमांड था जो उसे ये क्रिकेट के ड्यूज़ बॉल चाहिए, तो उसके पापा वही ले आए। और ये देखिए उसकी छोटू माँ ने उसको क्या गिफ्ट में दिया है। छोटू माँ ने उसे दिया एक वॉच जो कि उसे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और उसके चाचू ने भी उसे गिफ्ट दिया जो कि था उसका फेवरेट गिफ्ट। हर साल की तरह इस साल भी उसके चाचू का गिफ्ट उसके लिए हर साल सबसे ज़्यादा फेवरेट होता है, तो इस बार भी उसके चाचू का गिफ्ट उसको सबसे ज़्यादा पसंद आया जो कि था एक इंडियन क्रिकेट टीम का टी शर्ट और कैप, क्योंकि हर्षित क्रिकेट का बहुत बड़ा फ़ैन है और वो क्रिकेट सीखता भी है, तो उसे क्रिकेट बहुत ज़्यादा पसंद है, खेलना भी और देखना भी। तो उसे जब ये गिफ्ट मिला तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया।
ठीक है, लग रहा हूँ ना असली खिलाड़ी।
अरे नीचे का क्या
और ये देखिए, thank you.
ये पहन ले।
ऐसे बॉलिंग करो ऐसे।
দেখো এটা কেমন লাগছে।
हाँ।
ऐसे करो। बाल को चमकाओ थोड़ा।
দাও ওইটা খুলে দাও ওটা রেখে দাও।
गाड़ी
ये वारंटी कार्ड है हाँ, बाबू?
Motor on the bus goes vroom vroom vroom, vroom vroom vroom, vroom vroom vroom. The motor on the bus goes vroom vroom vroom, all through the town. The babies on the bus goes where where where, where where where, where where where.
रो रहा है।
The babies on the bus goes where where where, all through the town. The mommies on the bus go. The mommies on the bus go all through the town.
और डैडी?
The daddies on the bus goes, I love you, I love you, I love you. The daddies on the bus goes, I love you, all through the town. The wheels on the bus goes round and round.
और यहाँ केक कटिंग के बाद हम सब आपस में बैठ के यहाँ आराम से बातें कर रहे हैं और साथ में मैं किचन में पूड़ियाँ भी तल रही हूँ और यहाँ टीवी भी चल रहा है क्योंकि टीवी में चल रहा है T twenty cricket world cup, तो टीवी भी देखा जा रहा है, मैं बातें भी हो रही हैं।
क्या बना रहे हैं?
नान पूरी। मेरे पास मत दिखाइए, मैं अभी पसीने में लथपथ हो रही हूँ।
क्यों? तो उसी में तो चेहरा चमकता है, पसीना में तो चमकेगा चेहरा।
ऐसा मेहनत का पसीना।
हाँ?
मेहनत का पसीना।
মানে একটা বাস আরেকটা বাসকে ঠেলছে।
बस तो फ्रेंड्स, ये दो साल से कोरोना की वजह से इस तरह ही हम लोग Birthday party मना रहे हैं। किसी को ज़्यादा गेस्ट को नहीं बुलाना है, बस अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ आपस में बैठ के बातें करके, खा पी के, हंसी मजाक करके, बस इसी तरह से छोटा सा गेट टुगेदर करके हम लोग Birthday party सेलिब्रेट करते हैं। तो आज भी इसी तरह से हुआ है। और यहाँ देखिए लक्षित अपने चाचू के साथ कितने आराम से खेल रहा है, क्योंकि बहुत दिनों के बाद उसके चाचू भी आए हैं। आ, मतलब दुर्गा पूजा से पहले ही वो आए थे, उसके बाद वो आ नहीं पाए, उन्हें टाइम नहीं मिला था, तो आज हर्षित के बर्थडे में ही आए हैं। तो देखिए बिल्कुल चाचू को देख के उसका मूड एकदम ठीक हो चुका है, क्योंकि उसे भी थोड़ी सी ठंड लगी हुई है, सर्दी है, तो वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो गया है। सुबह से तो बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था। खाना भी मैंने बहुत मुश्किल से बनाया है क्योंकि उसके पापा भी घर में नहीं थे, तो वो मुझे छोड़ ही नहीं रहा था। फिर वो जब सो गया तो फिर मैंने कुकिंग का काम कंप्लीट किया अपना। तो और लेकिन अभी उसके चाचू भी आ चुके हैं, पापा भी है, छोटू माँ भी है, सब घर में है और थोड़ा बहुत बलून्स और लगे हैं ना, डेकोरेशन और हुआ है, तो उसे अच्छा लग रहा है, तो उसका भी मूड थोड़ा अच्छा हो चुका है। तो देखिए वो कितने अच्छे से आराम से बैठ के बातें कर रहा है, चाचू के साथ खेल रहा है और उससे जो जो भी पूछा जा रहा है सब बता रहा है।
और सब लोग यहाँ डाइनिंग में ही बैठे हुए हैं क्योंकि यहाँ किचन में मैं भी काम कर रही हूँ, तो मतलब काम भी होता रहे, बातें भी होती रहें। और बेडरूम में बैठ जाएंगे तो फिर मेरे से बातें नहीं हो पाएगी, इसलिए ये लोग भी यहीं पे आके सब बैठ गए, जो एक साथ ही सब बैठते हैं, काम भी होता रहेगा, बातें भी होती रहेगी। और यहाँ देखिए लक्षित को चाचू जो जो भी पूछ रहे हैं सब बता रहा है वो, उसके नोज़ कहाँ है, आइज़ कहाँ है, चीक्स कहाँ है, टंग्स कहाँ है, तो उसे जो जो भी पूछा जा रहा है सब वो बहुत अच्छे से बता रहा है, क्योंकि अब वो बहुत सारे नए वर्ड्स उसने बोलना भी सीख लिया है और बताता तो फ़िलहाल पहले से ही है वो। और यहाँ पे क्या है ना, टीवी भी चल रहा था और साथ में किचन में एग्जॉस्ट भी चल रहा था, तो अच्छे से वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो पाया, इसलिए मैंने यहाँ पे वॉइस नहीं दिया, वॉइस ओवर कर दिया है, नहीं तो मैं आप लोग को सुनाती ज़रूर। हर्षित सब वर्ड्स नए नए बहुत सारे, सॉरी हर्षित बोल दिया मैंने, लक्षित ने बहुत सारे नए नए वर्ड्स सीखे हैं और बहुत सारे नए नए वर्ड्स उसने मतलब बोलने सीख लिए हैं। और यहाँ देखिए वो चाचू को वो फिंगर्स के नाम भी बता रहा है। तो इस तरह उसने अभी जैसे जैसे वो बढ़ रहा है ना, मतलब ग्रो कर रहा है, धीरे धीरे बहुत सारे नए नए चीज़ें उसने सीखना स्टार्ट कर दिया है। तो बस अब इसके बाद यही बातें करते करते फिर खाने का टाइम हो गया। फिर मैंने सबको खाना सर्व कर दिया और आज का खाना सिंपल वेज मेन्यू ही था। मैंने पनीर की सब्ज़ी, आलू दम और नान पूड़ी बनाया था, क्योंकि मैंने पहले भी बताया हुआ है जो नान पूड़ी हर्षित का फेवरेट है और हर्षित का ही नहीं, मेरे देवर जी मतलब हर्षित के चाचू का भी बहुत फेवरेट है, तो मैंने वही बनाया था। क्योंकि आज थर्सडे था तो थर्सडे को हम लोग नॉन वेज नहीं खाते हैं, इसलिए आज वेज मेन्यू ही था, वरना हरदम हर्षित के बर्थडे में नॉन वेज ही बनता है, क्योंकि हर्षित को वेज से ज़्यादा नॉन वेज पसंद है। लेकिन क्योंकि आज थर्सडे था तो वेज बना था, तो वेज में भी मैंने उसका फेवरेट ही बनाया था खाना उसके लिए। और मीठा मैंने घर में कुछ नहीं बनाया था बाहर से, क्योंकि बहुत सारी मिठाइयाँ आ गई थी, रसगुल्ला, बेक रसगुल्ला, रसमलाई, गुलाब जामुन, तो इतनी सारी मिठाइयाँ भी थी। तो फिर मैंने मीठा घर में कुछ भी नहीं बनाया। और सच बताऊँ तो मुझे टाइम भी नहीं मिला, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था ना लक्षित का तबीयत थोड़ा ठीक नहीं चल रहा था। तो इसी के साथ मैं इस ब्लॉग का यहीं एंड करती हूँ। तो आपसे फिर मिलूँगी अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।